सभी भक्तों को राधे राधे। गाइस, आज हम बहुत ही न्यू डिजाइन Laddu Gopalji का ड्रेस बनाएंगे। बिना बुकरम बिना अस्तर में ये ड्रेस बनाया है और बहुत ही सिंपल तरीके से बनाया है, कुछ भी नहीं करना पड़ता है। सिर्फ मैंने यहाँ पे रिबन का ही यूज़ किया है। तो यहाँ पे मैंने वन नंबर के कान्हा जी लिए, तो ये ड्रेस हम वन टू और जीरो को आसानी से पहना सकते हैं, कुछ भी दिक्कत नहीं होती है गाइस। तो कुछ इस तरह से हमें कान्हा जी को पहनाना है और पीछे यहाँ पे नॉट लगाना है ताकि हम आसानी से बाल गोपाल जी को ये ड्रेस पहना सके। और गाइस इसमें मैंने नेफा भी नहीं बनाया, फिर भी कितना बढ़िया लुक आ रहा है गाइस। गाइस वीडियो पसंद आए तो अपने मित्रों में वीडियो को ज़रूर शेयर करना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कॉटन की लंबी स्ट्रिप ली है, इनके साथ हम ये रिबन का यूज़ करेंगे। तो हमें यहाँ पे कपड़े को मोड़ना नहीं पड़ेगा, हम आसानी से रिबन के बीच में इस कपड़े को इस तरह से रखना है और टिच कर लेना है। तो ये हमारी एक पाइपिंग बन जाएगी। इस तरह की पाइपिंग हम ड्रेस में, ब्लाउज़ में, शेरवानी में भी, भी बनाते हैं गाइस। तो बहुत ही सिंपल और आसान तरीका आपको इस वीडियो में बताऊंगी। गाइस मेरी चैनल पर आपको जीरो से बारह तक के Laddu Gopalji के ड्रेस के, ज्वेलरी के वीडियोस देखने को मिलेंगे। तो देखिए गाइस, इनके साथ मैंने कुकिंग के, हैंडवर्क के, टीचिंग के भी वीडियोस बनाए हैं। अगर आप देखना चाहते हैं तो आप मेरी चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो इसी तरह से मैं तीन लेयर लगाई है रिबन की। अब कपड़े को अच्छी तरह से सेट करके दोनों किनारों पर डबल फोल्ड करके इस तरह से हमें टिच कर लेना है। तो चलिए दूसरी साइड भी हम टिच कर लेंगे। तो ये हमारी प्यारी सी स्ट्रिप बन के रेडी है। अब हम डेढ़ डेढ़ इंच के प्लेट्स लेंगे। प्लेट्स हमें नज़दीक नज़दीक रखने हैं और प्लेट्स हमें Laddu Gopalji के कमर के हिसाब से बनाने हैं। तो गाइज इसमें मैंने चोली कुछ नए तरीके से बनाई है, आप ध्यान से देखना तो आप भी आसानी से घर पर ऐसे ड्रेस बना सकते हैं बिना बुकरम बिना अस्तर। तो यहाँ पे मैंने कमर की लंबाई रखी है साढ़े चार इंचिस। अब हम चोली बनाएंगे। आप चाहो तो चोली को अलग से भी रख सकते हो और घेरे के साथ भी अटैच कर सकते हो। तो मैं कुछ इस तरह से डबल फोल्ड करके इस तरह से एक्स्ट्रा मैंने पहले कट कर लिया है। अब हम यहाँ पे इस तरह से रिबिन को रखेंगे। रिबिन के बीच में हमें कपड़े को रखना है और टीच कर लेना है। कुछ भी नहीं करना है गाइज। अगर आपको सिलाई करना नहीं आता है तो आप सुई और धागे की मदद से भी इस तरह से टीच कर सकते हैं। तो बीच में मैंने टू इंचेस पर टिच किया है। तो देखिए यहाँ पे मैंने चोली के दो पार्ट में डिवाइड कर दिया है और इसी तरह से हम दोनों को इस तरह से जोड़ देंगे तो कुछ नए तरीके से हमारी चोली बन जाएगी। मैंने दोनों साइड वन वन इंच स्टिच किया है। पहले ज़माने में लोग बाल गोपाल जी को इस तरह के ड्रेस पहनाते थे। तो ये चोली को हम घेरे के साथ अटैच कर देंगे तो हमें नेफा बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी गाइस। तो देखिए गाइस कुछ इस तरह से इसका लुक आता है, बहुत ही बढ़िया। अब हम क्या बनाएंगे तो इसकी लंबाई सिक्स इंच और चौड़ाई इसकी टू इंच है। तो इसी तरह से हम इसको भी रिबिन से फोल्ड कर देंगे ताकि हमें कपड़े को मोड़ना ना पड़े और आसानी से हमारी पगड़ी बनके रेडी हो जाएगा। इस देखिए कुछ भी नहीं करना है, इस तरह से मोड़ना है, एक उंगली का नाप लेना है। अगर उंगली से नाप समझ में नहीं आता है गाइस तो आप बाल गोपाल जी के सिर का नाप ले लीजिए तो भी आसानी रहेगी गाइस। एक्स्ट्रा कट कर लेंगे। वीडियो पसंद आए तो मित्रों को ज़रूर शेयर करना। राधे राधे, हरे कृष्णा।